दोस्तों ये आम का पोदा दो से तीन साल की लगबग है इसमें फुलावर तो बहुत ज़्यादा हो गए अब इन में आम बनना स्टार्ट होगे पर ये इस टाइम पर इसके ज़्यादा कर फुल नीचे गिर रहे है तो इसका कोई उपाई हो तो बताए बढ़ियाचा जिससे ये फुल फल में बदल जाए खीचडी ज़्यादा गिर रहे है नीचे हाथ लगाते चूते नीचे गिर रहे है और इस टाइम पर इसको पानी देना है या रोकना है पोदे को इसके बारे में किसी भाई को जानकारी हो किसान भाई को तो साजा करें प्लावरिंग बहुत ज़्यादा है इसमें पर यह ओटोमेटिक नीचे गिर रहे है अभी दो सी तिन साल का पोदा है बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग हो रही है इसमें पर इसमें जानकारी ना होने के कारण इसके इसमें फल नहीं लग पाते हैं और यह पूरे फल नीचे गिर जाते हैं तो जो भी किसान भाई आम की खेती करता हो आम के बारे में जादा जानता हो वो बताए कि इस समें पानी देना है या भी रोकना है पानी को थोड़े दिन फल बनने के बाद में देना है इसमें हम एक बाल्टी चाच डाल रहे हैं दस से दस लिटर चाच यह चाच डाले इसक चाच अच्छी रहती है पोदो के लिए ठीक है तो दोस्तो जो भी आम के बारे आम की खेती कर रहा हो या आम के बारे में ज्यादा जानकारी हो किसी के पास तो साजा जरूर करे दन्यवाद